असलाम अलेकुम दियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है तैमूर परवेज और आज हम स्टार्ट करते हैं आज के इस लेसन में हम किस चीज़ के ओपर डिसकास करेंगे इसके लिए मैं आउटलाइन को फॉलो करता हूँ आज यस लेसन में हम देखेंगे how to use helix command, helix command किस तरा हम यूज करते हैं और helix command में number of turns अप किस तरा भढ़ाते हैं so students basically helix command तो आप 3D में ज्यादा यूज करते हैं, हम 3D में ज्यादा यूज करने के यूज करते हैं आपने यहां पर किसी भी किसम का कोई mechanical element आपने design करना है, तो उसके लिए आप helix command ज्यादा यूज करते हैं तो नॉर्मल इसकी command क्या होती है, मैं वो भी आपको बता देता हूँ उसके लिए मैं autocad को open करूँगा, autocad मेरे पास open है, F7 से मैं gids lines को खतम करूँगा, unit set करता हूँ, UN enter करके और unit में देता हूँ engineering और 0 foot 0 inch, ओके next helix command यह आपको यहां पर नजर आ रही होगी यह जी helix command आप देख सकते हैं, तो यह 2D sparil या 3D वगारा के लिए यूज़ के जाते हैं, मैं इंसर प्रेंग वगारा यूज़ करने के लिए बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, इसको helix command को number of tons देने हैं यह जो भी काम करना है, तो हम जब 3D में काम करना हैं, तो आपको आपस helix की command होगी, helix की command है, क्लिक करें, अब जुहीं क्लिक करेंगे तो आपे पस एक dialogue box open होगा, क्याता है, specify center point of base, आपने click करने center point of base पे, specify base radius, आपने देने और या diameter देना है चाहिए, diameter के लिए D प्रेस करेंगा, अब देखें, यहां पर नीचे लिखा हूए diameter भी, तो diameter देना है, जो भी चीज़ देना है, आप यहां से दे सकते हैं, तो मैं 4 देता हूँ, 4 फूट देता हूँ, अब जुहीं मैंने 4 फूट दिया तो देखें, मिर पस एक helix के लिए, यहां पर देखें, अब कहरा है कि आपने यहां पर देखें, कहरा specify top radius, top से आपने कितना radius दे पांच फूट में इसको hide देता हूँ, अब यह मरपस helix command apply होगी है, अब देख सकते हैं, यह 3D के लिए use होगी है, देखें, पांच फूट के इसकी hide भी आगी है, और helix command भी apply होगी है, तो इसको front view से अगर देखें, तो front view से मरपस, ऐसा आएगा, देख सकते हैं, और अग top view से देखें, तो top view में, अब देखें, ऐसा मरपस, helix command इस तरह आएगी, देख सकते हैं, तो यह जी helix command और helix command को आप apply किस्ता करते हैं, तो, यह helix थी, top view में आता हूँ, और इसको x, y आपका जो plan है, इसको आप यहाँ से, UCS icon को UCS origin point में लेके जाते हैं, तो origin के लिए UCS enter, और origin point, display at origin point, origin point में आ जाएगी, अब इसका, यहाँ तक तक हम पास हैं, वापस देखें, यहाँ पे default three turns है, number of turns three है, देख सकते हैं, तो मैं इन turns को बढ़ाना चाहों, turns को बढ़ा भी सकता हूँ, तो उसका method है, तो उसके लिए आप दोबारा helix command, helix यो short की है, उसकी है, hel, specify center point पर क्लिक करें, यह center point है, यहाँ से भी देना चाहाँ है, इसको helix, two foot का radius यहाँ से देता हूँ, specify type top radius अब दे, तो top radius में इसको देता हूँ, for example, 8 inch, top radius दे दिया, specify height, अब यहाँ से height देना चाहाँ तो आप यहाँ से height भी दे सकते हैं, इसके लिए, तो height के लिए मैं यहाँ पर प्रेस करता हूँ, height में इसको देता हूँ, 3 foot, okay, अब यहाँ पे अपने number of turn बढ़ाने तो specify helix height और, अब जब height देते हैं, तो height के बाद आप turns भी बढ़ा सकते हैं, height के बाद है, axis end point आप देखें, यहाँ पे लिखा हूँ, helix, click, six inch, और, दो foot, क्या रहा, specify helix height और, और मतलब क्या है, और में मैं कहता हूँ, turn देता हूँ, turn के लिए टी प्रेस करता हूँ, turn, number of turn देखें, क्याने में कहा रहे है, specify helix height, अब height भी दे रहा है, and height के लाभ आपको कहा रहÉ , height, twist, height इसकी कतने देनी है, turn केतने देने, axis केतने देने हा, twist केतना देना है, twist मेंड़ने देना है, ik में PRESS करता हूँ, ab company कहा रहे है, और में मेर्स करता हूँ, CCW में create, देता हूँ और इसको में हाइड देता हूँ पांच विट के हाइड देता हूँ अब देखें इसमें नमर अफ टर्म भी बढ़ गए और ट्विस्ट भी बढ़ गए अब देख सकते हैं यह टॉप फीडियो आ गया अब यहां पर मैंने इसका जो बेस पॉइंट है वो कम दिय है और पाला रेडियेस में जियादा दीया बेस्ट रेडियस में कम दीए है तो आप दिकिने लिए में बबस इसके ए अपने हो गया है तो यह क्मांड होते है हो जी हलेक्स हलेक्स आप किस्टा यूस कर सकते हैं तो ट्रेस्ट वगर अभी आप 3D मेन जब जाएंग आपको स बेस रेडियस और टॉप रेडियस के सरह देतों तो इस चीज़ें आपने आज डिसक्स की अब इंशालर नेक्स लेसंस में मिलेंगे तब तक अपनो बहुत सारा ख्यार लखेगा और हैलिक्स कमांड को बार बर अप्लाय करें ताकि आप इसको समझ सकें क्योंकि आप डेखने मिलेंगे अपनो बहुत सारा ख्यार लखेगा खुदा हाफिज